आज मैं रमेडी लेकर आई हूँ वह उरत का दाल है इससे बाल मद्बूत और सिर्की होगा देखिए मैंने इसको पले पीस लेती हूँ मैंने दाल राते में भीगो के लग दिती तो यह फुल गिया दाल इसको मैं पीस के दिखाऊंगी यह देखिए यह पिसा गया है यह देखिए इसको मैं दूप डाल देखिए उसमें दूप डाल के पतला करूंगी परें इसके बार मैं छानूँगी तो यह देखिए मैंने छान लिया है इसे लॉंग हीयर हो जाएगा और जाएगा दिल्की बाल हो जाएगा ऐसे मैं लगा कर दिखाती है किस तरीके से लगाना चाहिए जान लिया है इस तरीके से अब मैं लगांगी इसमें लगाने जा रही हूं आप लोग देखाती हूं कैसे यह उड़त के दाल लगाते हैं इससे बाल लॉंग हो जाता है और सिल्की भी हो जाता है जो मैं देखा रही हूं लगाखर जिसके बाल कमें सर में वो आप लगा कर देखिए एक रोज के बाद एक रोज बाल लॉंग भी हो जाएगा और सिल्की भी हो जाएगा एक घंटा इसको छोड़ा दिखिए और उसके बाद बाल दोली देखा यह वो जाओ लॉंग टोज़ लगा यॉंग लगा इसके बाल लॉंग लगा मैं नीचे का बाल जूड़ा बाल लिए यह पहले उपपर लगा लेती हूं तो नीचे का बाल में लगांगी मैं कर दो कि अश्राइब दो कर दो तो नीचे का बाल में पुर लिए ऐसे जिकर के लगाना है बाल में पूरे अमिल्चे के बाद में मैं लगाती हूँ जुड़ा कोल के अजर टैब प्रतियो जो जो है कि नहीं है कि अपर के बाले में लगा लूद के अजुड़ जो है मैंने उपर के बाल में लगा लिया पिशे के बाल में जूड़ा बानी थी नेट खोल के उसमें लगा रही हूं मैं लगा बाल में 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 लग सब्सक्राइब चोड़के अब बाल दो लिजिए जो मैं लगाती हूँ कोई चीज देखाती हूँ मैं मैंने लगा लिया यह देखिए मैंने पूरे बाल में लगा लिया है आपको रेमेडी पसंद आये तो लेक करिए सब्सक्राइब करिए